नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो है वो पूरे इंडिया को गर्व कराने वाला वीडियो है। इसका टाइटल है big moment for India, ISRO launches next generation navigation satellite, navigational satellite. तो जैसा कि आप सबको पता है कि अभी ISRO ने अपने जीएसएलवी रॉकेट से जो अपना नेविगेशनल सैटेलाइट है हमारा, जिसे हम नाविक कह सकते हैं, नेक्स्ट जनरेशन है, वो हमने भेजा है। और नाविक जो सिस्टम है हमारा, जो सैटेलाइट है, वो बेसिकली जो जैसे जीपीएस है या ग्लोनास है रशियन, या बाइदू या क्या नाम है चाइनीज का, उसी सिस्टम का वही हमारा अपना जीपीएस है, अपना जीपीएस सिस्टम है। तो उसे हमने अंतरिक्ष में स्थापित किया है, उसकी कक्षा में स्थापित किया है। और इसका सबसे बड़ा फायदा इंडिया को तो मिलेगा ही, इंडिया के आसपास जो अराउंड 1500 किलोमीटर का इलाका है, वो कंट्रीज भी जो हमारी नेबर कंट्रीज हैं, जो जिनसे हमारे मित्रवत संबंध है, वो इस सैटेलाइट का जीपीएस का फायदा उठा सकती हैं। और जाहिर सी बात है कि जब रीजनल नेविगेशनल सैटेलाइट्स हैं तो खर्चा भी कम आएगा, जो पड़ोसी देश जो हमारा फायदा उठाएंगे। लेकिन एक पड़ोसी देश चाइना का तो अपना है, जो हमारा <laughs> पड़ोसी देश है, जो प्यारा प-, प-, पाकिस्तान, वो नहीं उठा पाएगा, बड़ा मुश्किल है उसके लिए। तो इंडिया के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कहती है, आइए देखते हैं।
टी मैनेजर हैं आप। सर, मेरा आज आपसे क्वेश्चन ये है, आज इंडिया जो हमारी नेबर कंट्री है उनका एक ISRO प्रोग्राम है स्पेस से रिलेटेड, उन्होंने आज नेविगेशन के हवाले
अ, ISRO प्रोग्राम नहीं है, ISRO जो है वो एक ऑर्गेनाइजेशन है, संगठन है। आप ये कह सकते हैं कि जीएसएलवी उनका एक प्रोग्राम है या प्रोजेक्ट है। आप ये कह सकते हैं कि जो, अ, रीजनल नेविगेशनल सैटेलाइट्स हैं आईआरएनएसएस, वो एक, अ, प्रोग्राम है हमारा। ISRO जो है वो ऑर्गेनाइजेशन है, संगठन है, इदारा है, अगर मैं उर्दू में कहूं तो।
से एक नई सैटेलाइट जो है वो लॉन्च की है जो कि इन्हांस करेगी मतलब नेविगेशन सिस्टम को पूरी कंट्री के अंदर। बहैसियत पाकिस्तानी किस तरीके से देखते हैं, अप्रिशिएट करना चाहेंगे?
सर बिल्कुल अप्रिशिएट करेंगे उनको, क्योंकि उन्होंने ट- उस पर काम किया है, उनकी टेक्नोलॉजी हमसे बहुत आगे है। आ, हम उनको कहें कि जी वो हमारे ए, क्या कहते हैं, हम उनके क्या कहते हैं ना, एक पंजाबी में लफ्ज़ होता है, पास को भी नहीं है, उनके पास भी नहीं है, वो हमसे बहुत आगे हैं, हमसे पचास साल सौ साल आगे हैं। टेक्नोलॉजी वाइज भी, हर पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स वाइज भी, हर चीज़ वाइज हम उससे आगे हैं। हम आप देख लें कि हमारे रोड्स और बाकी सारा कुछ, हम इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ देख लें, इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर देख लें, इंडिया में टेक्नोलॉजी देख लें, इंडिया में प्राइसिंग देख लें, इंटरनेशनल लेवल पे देख लें, बहुत फ़र्क है हमारे मुल्क से।
सर कहाँ डिफरेंस कहाँ रहा है? पिचहत्तर साल के अंदर अगर देखा जाए, एक अदारा हमने भी बनाया जिसे सुपारको के नाम से जाना जाता है, स्पेस से रिलेटेड है, लेकिन क्या अचीवमेंट है सुपारको की अगर देखा जाए? और अगर ISRO की बात की जाए तो वो ब्राज़ील जैसी कंट्री को सपोर्ट कर रहा है, यूरोप की बहुत सारी कंट्रीज़ को जो है वो सपोर्ट कर रहा है, और भारत खुद साढ़े तीन सौ से ज़्यादा सैटेलाइट लॉन्च कर चुका है।
सर इसमें आप ये देखें कि जी आपने रिज़र्व देख लें, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, रिजर्व्स आपके पास अपने बजट के लिए रिजर्व नहीं है, आपके बजट के लिए रिजर्व नहीं है, लेकिन इंडिया के पास अराउंड 500 550 के अराउंड अबाउट 550 बिलियंस डॉलर्स के अराउंड अबाउट उनके पास जो है रिजर्व्स हैं।
डॉलर।
आप कैसे कंपैरिजन कर सकते हैं अपना और उनका? आपका और उनका कोई कंपैरिजन नहीं है।
सर किस
आप सिंपल इज़ दैट आपकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, ठीक है, वो नहीं सीधी हो रही एक दूसरे का, वो सिर्फ है कि जी अपने अपना पेट भरें, हम अपने आप को किस तरह बचाएं, अवाम का कोई नहीं सोच रहा।
हम्म।
बेसिक पॉइंट बिल्कुल सोच रही है, अगर वो ना सोच रही होती तो उनके भी हालात भी हमारी तरह होते।
क्या उधर की लीडरशिप सोच रही है?
एक बात आपने कही कि उनके पास रिजर्व है इसलिए वो सैटेलाइट इससे अपने संबंध जोड़ना चाहा, लेकिन मुझे लगता है कि ये एक वजह हो सकती है, लेकिन यही वजह नहीं हो सकती, क्योंकि जब हमने ISRO प्रोग्राम अपना शुरू किया था तब इतना बड़ा फॉरेक्स रिजर्व नहीं था हमारा। मुझे याद है कि जो पहला रॉकेट था हमारा वो साइकिल पर लेकर गए थे, वो तस्वीर बड़ी आइकॉनिक है। और जो पहला सैटेलाइट था हमारा वो बैलगाड़ी पर गया था। आप समझ रहे हैं कॉन्ट्रास्ट? रॉकेट जो है वो साइकिल पर ले गए थे हम, और सैटेलाइट जो है वो बैलगाड़ी पर लेकर गए थे। और आज आज ISRO कहां पहुंच गया ये सब आपके सामने है। तो मुझे लगता है कि सिर्फ फॉरेक्स रिजर्व या पास में पैसे होना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके लिए विल पावर चाहिए, इसके लिए पॉलिसीज चाहिए, इसके लिए विजन चाहिए। तो जब ISRO की नींव रखी गई तब का विजन था जो आज हम देख रहे हैं, और उसमें लगातार चीजें एड ऑन होती गई। बहुत जल्दी हम चंद्रयान थ्री लॉन्च करने वाले हैं, शायद जुलाई में लॉन्च करने वाले हैं, आप सोचिए। तो इसमें तो वाकई ये बात सही है कि मुकाबला नहीं है, और वो भी तब मुझे लगता है कि एक जो प्रतिस्पर्धा होती है, जो एक अच्छी प्रतिस्पर्धा होती है, वो ग्रो कराती है। लेकिन पाकिस्तान में जो प्रतिस्पर्धा है वो जलन वाली है कि तुम्हारे पास बड़ी गाड़ी है तो मैं मैं भी एक बड़ी गाड़ी खरीदूंगा, भले ही वो लोन से खरीदनी पड़े। तुम ऐसा कर रहे हो तो मैं भी करूंगा, भले आपके पास टेक्नोलॉजी नहीं हो, आपके पास वैसे बंदे नहीं हो, आपके पास उतने पढ़े लिखे साइंटिस्ट नहीं हो, लेकिन नहीं मुझे वो करना है। और इसी का नतीजा था कि सुपारको जो है वो, सुपारको मैं बता दूं जो पाकिस्तान के लोग नहीं जानते हैं या इंडिया के लोग नहीं जानते हैं, वो पाकिस्तान की स्पेस एजेंसी है। बस कागजों में है, एक आध बिल्डिंग है वहां पे, बाकी सब ठीक है, बाकी कुछ किया नहीं उसने, अचीवमेंट नहीं है कुछ उसकी। वो ISRO से पहले बनाई गई थी संस्था, और आज आप देखिए कि ISRO कहां पर है और SUPARCO कहां पर है। दुनिया में शायद पाकिस्तान में ही लोग नहीं जानते होंगे, दुनिया को तो छोड़ दीजिए, पाकिस्तान में ही आधी जनता होगी जो SUPARCO का नाम भी जिसने नहीं सुना होगा।
लेकिन आज भी हमारे पॉलिटिशियंस कहते हैं कि देखो वहाँ पे गुर्बत है, ये है, वो है।
वो
सिर्फ हमें बताया जाता है या क्या मतलब आज भी हमारी ब्रेन फीडिंग ऐसे क्यों की जाती है?
सर आप देख लें उनकी पॉपुलेशन क्या है, 1.5 बिलियन, ठीक है।
यस,
आपकी पॉपुलेशन क्या है, 22 और 23 करोड़।
22 करोड़। यस,
आपसे वही नहीं कंट्रोल हो रहे, आप आपसे उनकी ज़रूरियात नहीं पूरी हो रही, तो आपने वो आप उनके साथ कंपैरिजन क्यों कर रहे हैं? उनका कंपैरिजन बनता है चाइना के साथ, हमारा कंपैरिजन उनके साथ नहीं बनता, ना पॉलिटिक्स में, ना आर्म फोर्सेस में, ना हमारा टेक्नोलॉजी में, ना किसी और चीज़ में। उनका कंपैरिजन इंडिया चाइना के साथ बनता है, क्योंकि उनके वो इक्विवेलेंट हैं और नेक्स्ट सुपर पावर्स हैं।
तो हमें अपना कंपैरिजन किससे करना चाहिए फिर?
हमारा कंपैरिजन किसी के साथ नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक हमारी लीडरशिप नहीं ठीक होगी हमारा कंपैरिजन किसी के साथ नहीं हो सकता।
हम्म
That's it.
आप आप करेंसी देख लें, इस टाइम वर्स्ट परफॉर्मेंस करेंसी जो है वो पाकिस्तान की जा रही है।
बिल्कुल ऐसे ही है जी। आप करेंसी देख लें, महंगाई का देख लें, आप देख लें कि जी आपकी जो ये गाड़ियाँ हैं, ये आपकी खाने पीने की चीज़ें हैं, अराउंड 400% जो है एक्सीड कर गई हुई हैं। एक चीज़ जो आपको पहले सौ रुपये में मिल जाती थी, आज इस टाइम वो चार सौ या पाँच सौ रुपये में मिल रही है।
सर वजह क्या है कि हम हम हमारे हुक्मरानों ने क्यों नहीं सोचा कि एक सैटेलाइट ऐसी लॉन्च की जाए जो नेविगेशन सिस्टम को इन्हांस करे पाकिस्तान के अंदर भी, भारत ही में क्यों हुआ?
सर वजह सर सर सेट सर सैटेलाइट की बात आप छोड़ दें, आप सैटेलाइट तो तब ये लॉन्च करेंगे ना जब इनके पास अपना कुछ होगा, या कोई इनके पास मुल्क चलाने के लिए कुछ होगा।
हम्म
सबसे पहले तो ये एक मुल्क को तरीके से चलाने के, अब देख लें इंडिया, इंडिया ने सैटेलाइट तब लॉन्च किया जब उनके पास इतने फॉरेन रिजर्व थे और वो अपना मुल्क अच्छे तरीके से चला रहे हैं, ठीक है।
सही बात है।
अगर तो वो उनके पास इतने रिजर्व ही ना होते कि वो उस पर एक्स्ट्रा जो उनके जो पैसे हैं वो लगा रहे हैं, तो हमारे पास वो है ही नहीं है। हम अपना मुल्क किस तरह चला रहे हैं, भीख मांग के चला रहे हैं।
क्या जो हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर कहते हैं बेगर्स आर नॉट चूजर्स, आपको लगता है पाकिस्तान पूरी दुनिया की निगाह में एक बेगर के रूप में है?
सर ये डिपेंड होता है कि जो आपका लीडर है ना, अगर वही बैगर हो तो सारी अवाम बैगर है, अगर आपका लीडर शेर हो ना तो सारी अवाम शेर हो जाती है।
हाँ। हम्म क्या हमारा लीडर शेर है क्या है?
हमारा लीडर जो है ना बैगर है, सिंपल इज़ दैट.
हम्म लेकिन सर अगर उनके प्राइम मिनिस्टर की बात की जाए, नरेंद्र मोदी जो वहाँ पे हुक्मरानी कर रहे हैं, वो तो जो ना सिर्फ नॉन मुस्लिम्स बल्कि जो मुस्लिम्स भी इंडिया के अंदर रह रहे हैं वो कहते हैं हमारा रोल मॉडल है।
सर उसकी वजह ये है, आप एक आर्टिकल पढ़ लें, नाइन इंडिया जो लास्ट आईएमएफ के पास उनका आईएमएफ प्रोग्राम हुआ था 1992 या 1993 में हुआ था।
हम्म
उसके बाद इंडिया जो है वो आईएमएफ प्रोग्राम में नहीं गया।
बिल्कुल।
हम आज तक आईएमएफ प्रोग्राम में जा रहे हैं। उन्होंने अपनी जो है अपने आप को इंडस्ट्रियल कंट्री बनाया, जिस तरह चाइना ने अपने आप को इंडस्ट्रियल कंट्री बनाया है। उसकी वजह सबसे जब आपकी एक्सपोर्ट होगी, इंपोर्ट नहीं एक्सपोर्ट होगी, आपका मुल्क तरक्की करेगा। हमारी 90 परसेंट इम्पोर्ट है। आप आज तक गाड़ियों के पार्ट्स इंपोर्ट कर रहे हैं।
सही बात।
इंडिया जो है वो इन उसे मैन्युफैक्चर कर रहा है। आप टेक्नोलॉजी आज भी इंपोर्ट कर रहे हैं। आपने एक मशीन है, अगर आपने कोई चीज़ अगर आप मंगवानी है, लैपटॉप मंगवाना तो वो इंपोर्ट कर रहे हैं। इंडिया में वो उसकी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। तो हम कहाँ पे हैं, वो कहाँ पे हैं, आप उनसे आप कंपैरिजन नहीं कर सकते।
सर चल अपनी बात कर लेते हैं, हालात में बेहतरी कब आएगी, कैसे आएगी, कोई नज़र भी आ रही आती?
सर बिल्कुल आएगी, लेकिन पॉइंट इज़ दैट कि जी लीडरशिप अच्छी हो। लीडरशिप मुल्क का सोचे, अपना नहीं, अपना पेट काटना पड़ता है।
करंट टाइम में कोई लीडरशिप जो आपको लगता हो?
Sir one of the most popular Khan साहब, इमरान खान।
क्यों नहीं आ रहे?
ये इस बारे में आंसर करना अभी मैं मुनासिब नहीं।
आज हमारी नेबर कंट्री भारत के अंदर जो है एक सैटेलाइट लॉन्च कर दी गई है जो कि नेविगेशन सिस्टम को इन्हांस करेगी। बड़ी सक्सेसफुल मतलब जो है लॉन्च रही है, मुबारकबाद देना चाहेंगे पहले मुझे ये बताएं।
ऑफ कोर्स नेबर कंट्री है हमारे, उनके साथ कितने ज़्यादा भी मतलब क्राइसिस उनके साथ जितने मर्जी भी हमारे हों, ठीक है, हमें उस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। At the end they are our neighbours and we must appreciate them for their good work. So I wish very best of luck to them. और अल्लाह करे कि हमारे पाकिस्तान में भी कोई ऐसी जो है अनकरीब जितना जल्दी हो सकता है हमारे पाकिस्तान में भी कुछ ऐसा हो, ठीक है, जिससे हमारा नेविगेशन सिस्टम जो है मैप्स का जो है ऑफ कोर्स, तो वो थोड़ा सा जो है मतलब अपग्रेड हो जाए। और लेट्स सी।
सर आप
तो है ना आपके यहाँ चाइनाज की सर्विसेज ले रखी हैं आपने, चाइना का जो जीपीएस सिस्टम है आपने उसकी सर्विसेज ले रखी हैं। देखिए दुनिया में तो बहुत कम देश हैं ना जिनके पास अपना नेविगेशन सिस्टम है, और इंडिया उनमें से एक है। पांच या छह ही देश हैं। अमेरिका है जीपीएस, अपना ग्लोसनॉस, इधर वाला हो गया रशियन, और वो बाइदे या बीडू जो इसका नाम है चाइनीज का, एक हमारा हो गया। इसके अलावा एक आध और हो सकते हैं जो मैं नाम मिस कर रहा हूं शायद। तो यही है, गिन चुन के पांच छह कंट्रीज ही हैं, और हम प्राउडली कहते हैं कि इंडिया भी उनमें से एक है। तो आज हम टेक्नोलॉजी में इतने आगे हैं, इन सारी चीजों में इतना आगे हैं, तब जाके हम अपना नेविगेशन सिस्टम बना पा रहे हैं। आप तो हमसे टेक्नोलॉजी में एक हजार साल पीछे हो, तो कैसे कर पाओगे? चमत्कार होगा कोई, आसमान से कोई चीज गिरेगी और चमत्कार हो जाएगा और एकाएक जो है पाकिस्तान गजब हो जाएगा।
तो मुबारकबाद देना चाहेंगे या भारत ने किया तो थोड़ा सा मतलब आएगा कि यार भारत कर गया और हमने नहीं किया अभी तक?
बल्कि मेरे ख़्याल में तो इस तरह है कि हमें उनसे सीखना चाहिए कि वो आईटी में और तकरीबन सारी फ़ील्ड्स में हमसे कई गुना आगे है। तो बजाय कि हम उसको क्रिटिसाइज़ करें कि जी वो हमसे आगे निकल गया ये वो, हमें ये सोचना चाहिए हम क्यों पीछे रह गए। तो हमारी इर्द गिर्द नेबर कंट्रीज एशिया में जितनी कंट्रीज़ हैं ऑलमोस्ट अब हमारी इकोनॉमी जिस तरह जो उनसे इस टाइम नीचे गई हुई है, तो हमें काफ़ी कुछ उनसे सीखना चाहिए। रही बात उसकी जो आप डिस्कस कर रहे हैं नेविगेशन सिस्टम की, तो आईटी उनकी काफ़ी आगे है। आईटी की जो फील्ड में वो काफ़ी आगे हैं, ऑल ओवर द वर्ल्ड, खाली इंडिया में नहीं।
Google is owned by them.
Own by them या सीईओ भी आपको पता है सुंदर पिचाई जो है वो इस टाइम जो इंडियन है।
Yeah.
तो हमें ये कुछ सीखना चाहिए कि सिर्फ ये हम इधर उधर लड़ते झगड़ते रहते हैं कि ये हो गया कश्मीर में ये वो वो उसको एक तरफ रख के बाकी भी हमें कहीं ना कहीं सोचना चाहिए कि हम क्यों लैक कर रहे हैं।
सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से यही था कि अगर देखा जाए पिचहत्तर साल पाकिस्तान की तारीख में अब तक भारत साढ़े तीन सौ से ज़ायद सैटेलाइट लॉन्च कर चुका है। ब्राज़ील जैसी कंट्री को भी सपोर्ट कर रहा है और बहुत सारी कंट्रीज़ को जो है वो स्पेस प्रोग्राम के अंदर जो है वो सपोर्ट कर रहा है। एक सुपारको नाम का पाकिस्तान का इदारा है स्पेस प्रोग्राम से रिलेटेड, कभी आपने इसका नाम भी सुना है न्यूज़ के अंदर या कभी बताया हो कि पाकिस्तान ने भी कोई सैटेलाइट लॉन्च की है?
Actually it all depends on your concerns कि आप क्या अपनी लाइफ में किन चीज़ों को कंसर्न करते हैं, ठीक है।
हम्म
तो अब मैं हूँ, मतलब मेरा जिस चीज़ में मेरी कर्टसीज मतलब क्यूरियोसिटीज़ ज़्यादा है, ठीक है, तो मैं उन्हीं चीज़ों को सर्च करूँगा, उन्हीं चीज़ों के ऊपर वर्क करूँगा, उन्हीं चीज़ों के बारे में मतलब मज़ीद जो नॉलेज है उसको गैदर करूँगा, ठीक है। तो ये by the way to be very honest ये नाम मैंने बाकी फर्स्ट टाइम सुना है, ठीक है।
बिल्कुल। सर क्या वजह है कि जो भी मतलब इस तरह का टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड है, इस टाइम हर बंदा स्पेस के ऊपर आईटी के ऊपर काम कर रहा है, हमारी प्रायोरिटीज़ इस टाइम क्या हैं, हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं और फ्यूचर क्या रहेगा अगर यही हालात रहते हैं तो?
तो देखें, ये इस बारे में जो है ना, पहले सबसे पहले आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल सिचुएशन है और दूसरे जो स्पेशली ह्यूमन राइट्स की जो सिचुएशन है वो बहुत ही क्रिटिकल है इस टाइम, ठीक है।
ठीक है।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरे ख्याल से जो गवर्नमेंट है उसको इसके ऊपर कोई एक्शन लेना चाहिए, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद जो है, जो आप कह सकते हैं कि नेक्स्ट स्टेप यही हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की तरफ से होना चाहिए कि यार हमें ऑफ कोर्स इसको इम्प्रूव करना चाहिए, हमें इसको इम्प्रूव करने की शदीद ज़रूरत है। और अगर ये इसमें इम्प्रूवमेंट आती है तो of course it's gonna be helpful for our law and forces, ठीक है, कि ये हमारी जो जो पुलिस है इनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी अगर इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में हम आगे चले जाते हैं। दूसरे बहुत से इदारे हैं जिनको हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो ये तो काम करने पे ना, अगर हर कोई यहाँ पे अपनी प्रायोरिटीज़ को ही पहले रखेगा कि यार मैं मतलब उसकी जो पर्सनल प्रायोरिटीज़ हैं उसको मतलब कोई भी गवर्नमेंट में बैठा है या कोई भी ऑफिशियल है, कोई ब्यूरोक्रेट है, वो खुद अपने ऊपर ही काम करता रहेगा तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
करंट टाइम में आप तस्लीम करते हैं कि भारत हमसे बहुत आगे निकल गया है, स्पेशली ये स्पेस प्रोग्राम के अंदर?
टेन टाइम्स टेन टाइम्स मानते हैं।
मानते हैं आप? सर आप भी मानते हैं?
अ, मैं टेन तो नहीं, खैर मैं कोई फिफ्टी परसेंट मानता हूँ कि वो हमसे आगे निकल गए, क्योंकि मैं खुद माई सेल्फ आईटी का स्टूडेंट हूँ और इस चीज़ को बड़े अच्छे से अंडरस्टैंड करता हूँ।
हम्म राइट।
मेरे नज़दीक एक पंजाब यूनिवर्सिटी, एक नस्ट या एक दो और यूनिवर्सिटीज़ होंगी जिसमें स्पेस साइंस का डिपार्टमेंट है, और वो भी वो बहुत मतलब कि वो लोग करते नहीं हैं इसलिए क्योंकि यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है कोई स्पेस का। यहाँ पे आज तक मैंने नहीं सुना कोई इंस्टीट्यूट है जहाँ पे कोई रिसर्च हो रही है, वहाँ पे लोग जो उनसे हायर कर रहे हैं उनको, ऐसा कुछ है ही नहीं। सिर्फ अगर वो पढ़ते भी हैं तो उनका <clears throat> जो स्कोप है वो यहाँ पे नहीं है, पाकिस्तान से बाहर ही है।
नासा एक इदारा है अमेरिका का जो कि स्पेशली जाना ही इस काम के लिए जाता है। उसमें मेजोरिटी जो साइंटिस्ट हैं वो इंडियंस मतलब हायर किए जाते हैं, इंडियंस को बाकायदा बुलाया जाता है। ISRO तो उनका अपना डिपार्टमेंट है ही, लेकिन ISRO से भी बहुत सारे लोग जो है वो नासा में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करने जाते हैं। आपको नहीं लगता कि इस तरह अगर पाकिस्तान से कोई जाए तो पाकिस्तान का नाम भी बुलंद हो और एक प्राउड मोमेंट हो हमारे लिए?
उसमें इस तरह है कि जो नासा है, नासा ने भी रिसेंटली एग्रीमेंट किया था स्पेस एक्स के साथ, जो कि इलन मस्क की कंपनी है, और वो काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। अब जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि रीज़न यही है कि यहाँ पे अगर कोई बंदा पढ़ता है, एक तो बहुत कम यूनिवर्सिटीज़ ये स्पेस साइंस पढ़ा रही हैं, और अगर कोई पढ़ा भी रही हैं तो वो जो बंदा इस फील्ड को अडोप्ट करेगा उसका फ्यूचर यहाँ पे पाकिस्तान में नहीं होगा, पाकिस्तान से बाहर ही होगा।
आज आपसे क्वेश्चन ये है, आज हमारी
जो पहले वाले भाई साहब थे इन्होंने कहा कि 50% आगे है। आ, मैं आपसे ये कहूँगा कि 1000 साल आगे हैं। और मैं IT की बात नहीं कर रहा, मैं स्पेस टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूं, स्पेस साइंस की बात कर रहा हूं। हमारी जो अचीवमेंट्स है ना, वो पाकिस्तान अब से शुरू करेगा तो 1000 साल लगेंगे उन अचीवमेंट्स पर तक पहुंचने में जो हम अचीव कर चुके हैं। अब पता नहीं कितने पाकिस्तानियों को पता है कि इंडिया इकलौती ऐसी कंट्री है जिसने अपने पहले अटेम्प्ट में मार्स पर सैटेलाइट भेज दिया। दुनिया का कोई देश ऐसा कारनामा नहीं कर पाया है। आप सोचिए कितनी बड़ी अचीवमेंट है इंडिया के लिए। कितने पाकिस्तानियों को पता होगा कि चांद पर पानी नासा के किसी सैटेलाइट ने, अमेरिका के किसी सैटेलाइट ने नहीं ढूंढा, इंडिया के चंद्रयान ने ढूंढा। यह भी कितनी बड़ी अचीवमेंट है। दुनिया की जो बड़ी स्पेस एजेंसीज हैं वो अब ISRO का नाम सम्मान के साथ लेती हैं। ऐसा नहीं है कि हर जगह हमें बड़ा सराहा जाता है। पूरी दुनिया का एक धड़ा ऐसा भी है जो हमारे स्पेस प्रोग्राम को लेकर लगातार हमारा विरोध करता रहा है। ब्रिटेन में विरोध हुआ है, अमेरिका में इनफैक्ट विरोध हुआ है। हर जगह ये चलाते हैं कि जी जिस देश में इतने परसेंट लोग गरीब हैं, आप जिस देश में प्रॉब्लम है, साफ पानी नहीं मिल रहा है पीने को इतने परसेंट लोगों को, वो देश स्पेस प्रोग्राम क्यों चला रहा है? आप समझ रहे हैं किस हद तक जाकर विरोध किया जाता है। और ये विरोध इसलिए है क्योंकि हमारा स्पेस प्रोग्राम आगे बढ़ रहा है। ठीक है, हमारे यहां प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हुआ कि उन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए दूसरे कामों को रोक दिया जाए। ऐसा करने से डेवलपमेंट रुक जाती है, कंट्री की प्रोग्रेस रुक जाती है। मैं ये नहीं कहता कि ये जरूरी नहीं है, दोनों ही जरूरी हैं और दोनों के लिए काम करना चाहिए। लेकिन एक को बता के कि ये जरूरी है और दूसरे को काम रोक दो, ये दूरदर्शिता नहीं होती। तो हमने जो पॉलिसी बनाई, हमने जो विजन देखा, वो यही देखा कि सब कुछ साथ साथ चलेगा, धीरे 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 सब कुछ साथ साथ चलेगा।
नासा की तरह ISRO का बजट हजारों अरबों डॉलर का नहीं है, बहुत लिमिटेड बजट है हमारे स्पेस ऑर्गेनाइजेशन का, लेकिन उस लिमिटेड बजट में भी ISRO ने कमाल किए हैं। हॉलीवुड में जितनी मूवी नहीं बनती उससे कम में हमने अपने सैटेलाइट्स भेजे हैं। सोचिए।
नेबर कंट्री भारत ने जो है वो सैटेलाइट लॉन्च कर दी है नेविगेशन सिस्टम को इन्हांस करने के लिए अपनी कंट्री के अंदर। पहले तो ये बताएं, मुबारकबाद देना चाहेंगे आप उनको?
सर डेफिनेटली मुबारकबाद देना चाहूँगा, क्योंकि एक तो नेबर हैं और हम एक साथ ही आज़ाद हुए थे, हमसे वो बहुत आगे चले गए हैं। तो इस हवाले से बजाय इसके कि कुढ़ने के, बजाय इसके कि अपने आप को जलाने के, उनको मुबारकबाद देनी चाहिए कि उन्होंने इतना अपने आप को बेटर किया अपनी टेक्नोलॉजी में। तो हम हमारी तो प्रायोरिटी, हमारी एज ए गवर्नमेंट क्या हम किसको किसको ब्लेम करें, प्रायोरिटी नहीं है। एज ए कौम ही हमारी प्रायोरिटीज़ ही और हैं कि हमने अपने मुल्क को किधर लेके जाना है और क्या करना है।
सब वजह क्या लगती है कि अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं, पाकिस्तान के स्पेस प्रोग्राम की बात करूं, तो हमारी क्यों उस तरीके से हमारा रुझान इस तरफ नहीं है, हम क्यों नहीं इसके ऊपर काम कर रहे?
सर हमारी क्रीम तो बाहर चली जाती है, जितनी भी टेक्नोलॉजी के हवाले से है, आईटी के हवाले से है, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, वो सारे तो बाहर चले जाते हैं। वो उनको तो यहाँ पे वो नहीं इतना वो समझते कि हमारा फ्यूचर ही नहीं है, तो वो यहाँ फिर कौन करेगा। अब हम एक मैं छोटी सी बात करूँगा कि कोई बोल्ट, कोई चीज़ पेचकस बनाना है ना, तो हमें बाहर से मंगवाना पड़ेगा। बड़ी बाकी तो चीज़ें बड़ी आगे हैं, एक पेचकस है छोटा सा, तो क्योंकि हमारा वो सर प्रायोरिटीज़ ही नहीं है। और यहाँ पे एक बहुत सारी चीज़ों के अलावा इनजस्टिस है, जिसको लोग जो पढ़े लिखे लोग हैं वो समझते हैं कि भाई हमारा फ़िलहाल फ्यूचर जो है वो बाहर है।
ग्राफ क्यों गिर रहा है पाकिस्तान का? अगर पूरी इंटरनेशनल मीडिया के अंदर देखा जाए तो पाकिस्तान को उस तरीके से ना मतलब रिप्रेजेंट किया जा रहा होता है, ना हमारी अचीवमेंट को उस तरह बताया जा रहा होता है, ना ही हमें उस तरीके से अप्रिशिएट किया जा रहा होता
सर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एक तो ये मेजर फैक्टर है।
है। हम्म।
कोई भी किस दौर में हम स्टेबल हुए हैं पॉलिटिकली, हर दौर में।
ठीक है,
और फिर जो एज ए आम आदमी है उसको तो वो प्रायोरिटी उसकी तो है ही नहीं ना, उसको क्या चाहिए, दो और दो चार रोटियां।
ठीक है।
और गवर्नमेंट जो है वो उसके अपने मफादात हैं, वो उनको अवाम से कोई गर्ज़ नहीं है कि वो क्या कर रही है, क्या चाहती है और किस तरह की उनकी मतलब है उसको अवाम को हम फैसिलिटेशन दे सकें।
यही हालात रहते हैं तो क्या फ्यूचर ताबनाक देख रहे हैं या शानदार देख रहे हैं?
सर नहीं, फ्यूचर मैं बिल्कुल उस पर ऑप्टिमिस्ट हूँ। कोई भी सर यही रहेंगे तो फिर भी हालात ठीक होंगे, क्योंकि एक लिमिट होती है ना अरूज की और ज़वाल की।
अगर हालात यही रहें तो? हम्म।
अब उस लिमिट से नीचे कहाँ जाएंगे हम? अब लिमिट क्रॉस कर चुके हैं, अब इंशाल्लाह ऊपर अगर, अगर इसको मैं थोड़ा सा लूँ तो हम इंशाल्लाह आज जाएंगे।
मतलब हम ऑलरेडी लिमिट क्रॉस कर चुके हैं।
समझता।
कोई लास्ट मैसेज देना चाहेंगे?
सर यही लास्ट मैसेज दूंगा कि जी अपने आप को अच्छा पाकिस्तानी बनाएं।
ठीक है।
प्लस दूसरी बात यह है कि जी कोशिश करें कि अच्छे बंदे का साथ दें। आपको अपने आप खुद देखना चाहिए आपके माहौल और आपके इलाके के लिए कौन अच्छा है और कौन बुरा है।
मुबारक।
चलिए दोस्तों, वीडियो ख़त्म हो गया। और ये जो भाई साहब कह रहे थे ना कि अब जो है वो बिल्कुल नीचे आ गए हैं, अब जो है बेहतरी होगी, मैं इससे थोड़ा इत्तेफाक नहीं रखता। अभी तो जो कुछ आप देख रहे हो वो मान के चलो कि बहुत अच्छा वक्त है। आपको लग रहा होगा कि यार इतना बुरा वक्त है और मैं कह रहा हूँ कि जी अच्छा वक्त है ये। जी बिल्कुल अच्छा वक्त है। ये आप साल डेढ़ साल बाद कहोगे कि जी हाँ वो वाला बंदा जो था ना वो सही कह रहा था कि अच्छा वक्त वही था। अभी और बुरी हालत होनी बाकी है, यकीन मानिए। दूसरी बात, जो हमारा सैटेलाइट हमने भेजा, हमने इसमें एक और चीज भेजी, हमने स्वदेशी एटॉमिक क्लॉक भेजी है इसमें। ये खबर बड़ी छोटी सी है लेकिन ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये भी। एटॉमिक क्लॉक जो होते हैं वो स्पेस में यूज किए जाते हैं क्योंकि उनमें मार्जिन ऑफ एरर जो है वो बहुत कम होता है, बहुत कम होता है। बड़ी एक्यूरेट घड़ियां होती हैं जो हम बैटरी से यूज करते हैं या जो मैकेनिकल घड़ियां यूज करते हैं, वो, आ, उनमें टाइम के साथ ना एक्यूरेसी कम होने लगती है। वो कुछ सेकंड छोटी पड़ जाएंगी, मतलब छोटी इन द सेंस कि कम बताने लगेंगी, एक्यूरेट टाइम नहीं बताएंगी। और स्पेस में टाइम मेजरमेंट बहुत ज़रूरी है, वहां पे बिल्कुल शार्प होना पड़ता है। मतलब point zero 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 one percent का भी इधर उधर टाइम में ना वो बहुत सारी चीजें इक्वेशन गड़बड़ा देता है। तो ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि इंडिया ने स्वदेशी एटॉमिक क्लॉक भी स्पेस में भेजा है। दूसरी बात, ISRO अब वो ISRO नहीं रहा। ISRO अब कमाई करने वाली संस्था है। हम सिर्फ रिसर्च नहीं कर रहे हैं, सिर्फ उस पर पैसे खर्च नहीं हो रहे हैं हमारे। ISRO आपको कमाकर देश को कमाई भी करा के दे रहा है। सैकड़ों बिलियन ऑफ डॉलर्स की कमाई जो है वो हम सैटेलाइट्स भेजकर, दूसरे देशों के सैटेलाइट्स, इसमें अमेरिकी सैटेलाइट्स हैं, इसमें यूरोपियन यूनियन के सैटेलाइट्स हैं, इसमें और भी दूसरे देशों के सैटेलाइट्स हैं। तो सैटेलाइट भेजकर हम इससे पैसे भी कमा रहे हैं, अर्न कर रहे हैं। लोगों का दुनिया भर में भरोसा हमारी इस संस्था पर बढ़ा है। साइंटिफिक कम्युनिटी में ISRO की चर्चाएं की जाती हैं, उनके मेथड्स पर बात की जाती है। ये कोई छोटी मोटी उपलब्धि नहीं है। और पाकिस्तान को यहां तक पहुंचने के लिए मैं कह रहा हूं ना, हजार साल भी लग जाएं तो शायद मैं कम बोल रहा हूं, क्योंकि ये चीज एक दो साल में, दस साल में, बीस साल में, चालीस साल में नहीं होती है, ये सदियां लगती हैं इसमें। और टेक्नोलॉजी और स्पेस साइंस और इन सब चीजों में हमने बहुत लंबा वक्त लगाया है।
मॉडर्न साइंस की बात करें तो भले आप डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा को ले लें, विक्रम साराभाई को ले लें, लेकिन इस पर काम इससे पहले से भी चल रहा है। खगोलीय घटनाओं को लिखना, उनके बारे में चर्चा करना, ये हमारे पूरे इंडिया में बहुत पहले से, हजारों साल पहले से हो रहा है। इनकी चर्चाएं हैं, हमारी जो पुरानी किताबें हैं उनमें ग्रहों की बात की गई है, नक्षत्रों की बात की गई है, तारों की बात की गई है। तो ये ऐसे नहीं है, इलॉजिकल बातें नहीं है। तो हमारे यहाँ एक क्या कहें, एनवायरनमेंट बना हुआ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का बहुत लंबे वक्त से, और उस पर काम हो रहा है। और उसका नतीजा यही है कि आज हमारी जो साइंटिफिक सोसाइटी है वो बहुत ज्यादा डेवलप कर चुकी है, और इसको लगातार डेवलप करने की कोशिशें भी की जाती हैं, इसके लिए लगातार काम किया जाता है, बच्चों को इन्वॉल्व किया जाता है छोटी उम्र से, बिल्कुल मतलब नर्सरी से, फर्स्ट से, सेकंड से, कि उनमें से अगर 100 बच्चों को भी कुछ बताया गया, उनमें से अगर 5 बच्चे भी अट्रैक्ट होते हैं स्पेस साइंस की तरफ और उनमें से 2 आगे चलकर अच्छे साइंटिस्ट बन जाते हैं, तो देश के लिए एक बहुत कीमती चीज है। तो हमारे स्कूलों में इस तरह की चीजें की जा रही हैं जिससे स्पेस साइंस, एस्ट्रो, एस्ट्रोनॉमी और इन सब चीजों में लोगों का, बच्चों का इंटरेस्ट बढ़े, और इसका फायदा हो रहा है। और ये चीज आपके यहाँ नहीं है, क्योंकि आपके यहाँ तो मदरसों में ये पढ़ाया जाता है कि जी धरती तो घूमती नहीं है, धरती तो स्थिर है। आपके यहाँ पढ़ाया जाता है, आपके यहाँ मौलवी लोग पढ़ाते हैं कि जी कराची के में एक मौलवी ने तो अपना सूरज और चांद बना लिया था, स्विच ऑन करता था तो सूरज ऑन हो जाता था। तो इस तरह की चीजें आप पढ़ाएंगे, अपने बच्चों को आगे बताएंगे, वो उस पर बिलीव करेंगे कि नहीं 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 नहीं, धरती घूमती नहीं है, धरती तो एकदम स्टैटिक है। आप सोचिए कि वो आगे चल के अपने बच्चों को क्या बताएंगे, आगे आने वाली पीढ़ी को क्या बताएंगे। वो विरोधाभास होगा, जो साइंस पढ़ रहा है बच्चा उनसे वो लड़ पड़ेंगे, बोलेंगे कि नहीं तू झूठ बोल रहा है, हमारा बिलीव ये कहता है। तो कैसे होगा? आप झूठ को जब आप प्रसारित प्रचारित करोगे तो उसका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। और साइंस यही है। आगे आने वाले वक्त में आपको बहुत सारे और मिशंस देखने को मिल सकते हैं। गगनयान है हमारा, मैंड मिशन है, अनमैंड मिशन है। अच्छा, उससे याद आया यार, वो आपके फवाद चौधरी साहब कहाँ हैं आजकल? वो तो 2022 से 2023 में कह रहे थे कि पाकिस्तान एस्ट्रोनॉट भेजेगा स्पेस में, इंडिया से हम आगे निकलेंगे। बड़ा उनका बयान वो हुआ था। हालांकि पाकिस्तान में भी क्रिटिसाइज किया था लोगों ने, पाकिस्तान के लोगों ने जो बुद्धिजीवी हैं उन्होंने क्रिटिसाइज किया था, लेकिन वो नहीं माने। अब सोचिए, आपके तो मिनिस्टर ऐसे रहे हैं जो इस तरह की बातें करते हैं, बिल्कुल मतलब बेसिर पैर की बातें, तो आवाम का क्या होगा? जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।